हेलो फ्रेंड्स, पूजा की Annapurna Rasoi में आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बेसन के सेव भुजिया की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं हम सेव भुजिया बनाना।
सो फ्रेंड्स, बेसन का सेव भुजिया बनाने के लिए सबसे पहले हमने हाफ के जी बेसन लिया हुआ है, जिसे हमने अच्छे से चाल लिया हुआ है। अब इस बेसन को हम एक बड़े से परात में ट्रांसफ़र करेंगे और अब हम इसमें अपने स्वाद के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो, ज़्यादा कम आपको जैसा भी पसंद है। और अब हम इसमें हाफ टी स्पून के लगभग टर्मरिक पाउडर डालेंगे। और अब हम इसमें मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च पाउडर ये ज़्यादा तीखी वाली नहीं है, आपको अगर तीखा पसंद हो तो आप ज़्यादा मिर्च भी डाल सकते हो मिर्च पाउडर। और मिर्च मिर्च पाउडर भी हमें बिल्कुल बारीक वाली इसमें डालनी है। बस अब हमें इसमें कुछ भी और नहीं डालना है। अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। सभी चीज़ों को हम अच्छे से इसमें मिला देंगे और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करके हमें इसका एक डो तैयार करना है। इस तरह से आपका डो इस तरह से बनना चाहिए कि बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं और बहुत ज़्यादा हमें इसे नरम भी नहीं करना है। इस तरह से एक डो हमें तैयार करना है। ये हाथों में बहुत चिपकता है, इसलिए हमें रिफाइंड ऑयल उसमें डाल देना है ताकि ये हाथों में ना चिपके। और अब हमें उसे अच्छे से मिलाकर रख देना है। बस अब हम इसे सेव बनाने की मशीन में हम अब इसे डालेंगे और अब हमें इसे बनाना है। बस ये डो हमारा अब बिल्कुल तैयार है। ये सेव बनाने की जो मशीन है मे, मेरी ये पीतल की है। ये या तो उसमें भी आती है, स्टील की भी आती है। आपके पास जो सी भी मशीन हो आप उसमें बना सकते हो। इसे हमें अच्छे से ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेना है। ये पतली वाली और मोटी वाली दो तरह के इसमें सांचे आते हैं, तो आपको जिससे भी बनाना हो आप बना सकते हो। मैं पतली वाली से बना रही हूँ। इसे अच्छे से मैं ग्रीस पहले कर लेती हूँ ऑयल लगाकर। जो उसका सांचा है उसमें भी हम ऑयल लगा लेंगे ताकि वो उसमें चिपके ना। और अब हम इसे गोल एक बड़ा सा पेड़ा लेकर उसे हम अब उसमें डालेंगे। उसे अच्छे से ऊपर तक हमें भर लेना है।
आप इसमें और भी मसाले ऐड कर सकते हो, जैसे आपको अगर आमचूर पाउडर डालना हो या फिर काली मिर्च का पाउडर डालना हो तो वो सब भी आप डाल सकते हो, लेकिन मैंने सादा ही बनाया है। मेरे घर में सभी सादे वाले ही पसंद करते हैं और ये भी बहुत ही अच्छा लगता है। अब हमने गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई हमारी गर्म है, उसमें अब हम इसे डालना शुरू करेंगे। एक साथ एक ही जगह हमें नहीं डालना है, इसे सभी जगह अपने हाथों को फैलाना है हमें और हर जगह पे इसे फैला कर डालना है। अब इस तरह से हमें उसे करना है और अब हम इसे पलट देंगे। फ्रेंड्स, देख सकते हो आप, ये सेव हमारा कितना अच्छे से बनकर तैयार हो रहा है और घर के बने सेव की तो बात ही अलग होती है। बस ये लाइट ब्राउन हो जाए, फिर हम इसे निकाल लेंगे। लाइट ब्राउन हो चुकी है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे सेव को बनाकर निकाल लेंगे।
सो फ्रेंड्स, बेसन का सेव भुजिया बनकर तैयार है और इसी बेसन के सेव भुजिया से मैंने उसमें पोहा मिलाया है और मूंगफली और करी पत्ता ये सब डालकर मैंने एक मिक्सचर बनाया है। आप देख सकते हो ये भी कितना टेस्टी दिख रहा है और ये घर का बना हुआ बहुत ही अच्छा है। तो आप इस तरह से भी बना सकते हो। तो आपको मेरे सेव भुजिया की रेसिपी कैसी लगी है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।